हम आपको रूबरू करा देते हैं। यूपी के लिए Congress ने जारी की है लिस्ट। आपको बता दें, Congress उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट जारी हो गई है। Congress ने 41 उम्मीदवारों का ऐलान किया है। 41 उम्मीदवारों में से 16 महिलाओं को टिकट दिया गया है। तो बड़ी जानकारी है, आज दूसरी लिस्ट की घोषणा यहां पर कर दी गई है। 41 उम्मीदवारों में से 16 महिलाओं को टिकट दिया गया है। तो बड़ी जानकारी, यूपी चुनाव के लिए Congress ने अपनी लिस्ट यहां पर जारी कर दी है। आपको बता दें कि Congress उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट ये जारी हुई है, जिसमें 41 उम्मीदवारों की घोषणा की गई है। 41 उम्मीदवारों में से आपको बता दें कि 16 महिलाओं को इस बार टिकट दिए गए हैं दूसरी लिस्ट में। तो बड़ी जानकारी, क्योंकि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव बेहद नजदीक आ गया है, तो ऐसे में लिस्ट यहां पर जारी की जा रही है, उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की जा रही है। Congress उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट जारी हुई है, 41 उम्मीदवारों के नामों की घोषणा हुई है और उसमें से 16 महिलाओं को टिकट दिए गए हैं। तो बड़ी जानकारी, जहां पर 41 उम्मीदवारों में से 16 महिलाओं को टिकट दिए गए हैं। और इस खबर पर ज्यादा अपडेट के साथ दिल्ली से हमारे संवाददाता स्पर्श शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं। स्पर्श, जिस तरीके से दूसरी लिस्ट की यहां पर घोषणा कर दी गई है और 41 उम्मीदवारों के नामों की घोषणा हुई है, ज्यादा अपडेट।
और देखिए, बिल्कुल Congress की तरफ से ये दूसरी उम्मीदवारों की सूची उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए उतारी गई है। इसमें महिलाओं को भी जो है शिरकत देखने को मिलती हुई नजर आ रही है। कुल 41 उम्मीदवार हैं, जिसमें से 16 महिला उम्मीदवार जो है देखने को मिलते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम उम्मीदवारों के नाम अपने तमाम दर्शकों को बताएं, सहारनपुर नगर से श्रीमती सुखविंदर कौर को पहली महिला जो है उनको ये टिकट दी गई है। कैराना से हाजी अखलक को, थाना भवन से संयम सैनी, शामली से आयूब जंग, छतरवाल से महिला जो है कैंडिडेट डॉक्टर यास्मीन राणा, उनको टिकट दी गई है। महिला कैंडिडेट के बारे में हम बता दें तमाम ठाकुर द्वारा से सलमा आगा अंसारी, बिल्लारी से कल्पना सिंह, चौधरी से मिथिलेश, साहिबाबाद से संगीता त्यागी, मोती नगर से नीरज कुमार प्रजापति, हापुड़ से भावना वाल्मीकि, इसके साथ साथ सयाना पूनम पंडित, दबई से सुनीता शर्मा।
जी
तो ये कुछ जो चेहरे हैं Congress की तरफ से जो है मैदान में उतारे गए हैं। कल Congress की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक देर शाम उत्तर प्रदेश को लेकर होती हुई नजर आई थी और उसमें उम्मीदवारों को लेकर नाम जो है फाइनलाइज कर लिए गए थे और आज जो है लिस्ट जारी कर दी गई है। ऐसे में हमने ये भी देखा था कि पिछली जो उम्मीदवारों की सूची आई थी उसमें भी जो महिलाओं की भागीदारी थी वो ज्यादा देखने को मिल रही थी।
जी
ऐसे में Congress ने इस बार महिलाओं को लेकर अपना दांव जो है वो खेला है। अब देखने वाली बात यह रहेगी कि चुनाव में कितना फायदा जो है Congress के इस दांव से निकलता हुआ सामने आएगा।
बिल्कुल स्पर्श, क्योंकि देखिए चुनाव बेहद नजदीक यहां पर आ चुके हैं, तो ऐसे में Congress की तरफ से ये दाव कितना अहम माना जा रहा है, ये तो बड़ा सवाल रहेगा ही। लेकिन जिस तरीके से इस लिस्ट में भी 16 उम्मीदवार महिला है, इसको लेकर Congress नेताओं से आपकी कोई बातचीत हो पाई है?
हम्म।
देखिए, Congress जो है हमेशा ये कह रही है कि इस बार महिलाओं को जो है हम सशक्त करने की कोशिश करते हुए जो है नजर आएंगे। उसी को लेकर हमने देखा था कि जो समाज में जो जो अब महिलाएं हैं उसको किस तरीके से आगे लेकर आया जाए, इसी को लेकर Congress ने अपनी जो है रणनीति बनाई है। सभी दल अपने अपने तरीके से जो रणनीति है वो बनाते हुए नजर आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की रणनीति हम देख रहे हैं कि वो तमाम तरीके से क्षेत्रीय समीकरण हो, जातिगत समीकरण हो, ये आज जो है साधती हुई जो है नजर आ रही है। ऐसे में Congress ने इस बार महिलाओं पर दाव लगाने की कोशिश की और महिलाओं को लेकर हमने ये देखा कि बिहार चुनाव में जिस तरीके से महिलाओं का जो साइलेंट वोट होता है वो कहीं ना कहीं जो है सरकार की तरफ जो है पड़ता हुआ नजर आता है। तो ऐसे में अगर महिलाएं Congress की तरफ जाती हुई नजर आएंगी तो Congress को निश्चित तौर पर पिछले विधानसभा चुनाव के संदर्भ में इस बार ज्यादा सीटें जो है मिलती हुई नजर आ सकती है। तो ऐसे में Congress महिलाओं पर दाव खेल रही है। अब ये दाव सीधा जाएगा या फिर उलट हो जाएगा, ये देखने वाली बात रहेगी।
बिल्कुल, और साथ ही साथ ये भी बताइए स्पर्श कि इकतालीस उम्मीदवारों के नामों की यहाँ पर घोषणा हुई है, जिस जिस शख्स के नामों की घोषणा हुई है वहां पर क्या कुछ हलचल देखने को मिल रही है, कोई जानकारी?
और देखिए, अभी आज जो है ये नाम आज जो है Congress की तरफ से घोषणा कर दी गई है। धीरे धीरे करके और लिस्ट जो है आती हुई नजर आएंगी। अभी चुनाव आयोग ने जिस तरीके से अभी आज जो है चुनाव प्रचार की बात की जाए या फिर जश्न पर जिस तरीके से रोक लगा रखा है, तो कोविड प्रोटोकॉल के तहत जो है तमाम चीजें जो है यहाँ पर की जा रही है। और Congress खासतौर पर आ, सबसे पहले हमने देखा था कि डिजिटली रैली के तौर पर Congress जो है तैयार होती हुई नजर आई थी। प्रियंका गांधी वाड्रा ने जो है कार्यकर्ताओं से संवाद भी जो है वहां पे किया था। तो ऐसे में बड़ा दाव जो है वो कहीं ना कहीं Congress के इस महिला जो है दाव पर होगा। और उसके साथ साथ जो प्रियंका गांधी वाड्रा है उनके चेहरे पर भी जो है कहीं ना कहीं ये जो है चीज होगी कि किस तरीके का जो प्रदर्शन है वो इस बार उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में Congress का रहता हुआ नजर आएगा।
बिल्कुल स्पष्ट, लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर 16 महिलाओं को टिकट दिया गया है और महिलाओं को सशक्त करने का प्रयास यहाँ पर किया जा रहा है, तो ऐसे में कुछ नाम ऐसे स्पष्ट थे क्या जिन पर पहले से ही आशंका जताई जा रही थी कि इनको टिकट दिया जाएगा?
देखिए, Congress की लिस्ट में अगर हम बात करें तो Congress जो है नए सिरे से आज जो है संगठन तैयार उत्तर प्रदेश में करती हुई नजर आ रही है। पिछले विधानसभा चुनाव में Congress का प्रदर्शन बेहद खराब रहा था और इस बार भी हम देख रहे हैं कि ज्यादातर जो एग्जिट पोल वगैरह है वो भी कुछ Congress को ज्यादा जो है आज सीटें देते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। ऐसे में Congress ने नए तरीके से आज जो आज जो कैंडिडेचर है उसको जो है चुनने की प्रक्रिया शुरू की थी। ऐसे में महिलाओं की सहभागिता ज्यादा से ज्यादा हो, इसको लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा जो है जो लगातार अभियान भी चलाती हुई नजर आ रही थी। ऐसे में जो ज्यादातर चेहरे हैं Congress की इस लिस्ट की बात करें तो वो नए चेहरे के तौर पर जो है देखने को मिल रहे हैं।
बिल्कुल स्पष्ट, साथ ही साथ दो लिस्ट यहां पर जारी कर दी गई है, आने वाले समय में अभी कुछ और लिस्ट आ सकती है क्या?
देखिए, अगर हम बात करें आने वाले समय में अब आज जो अलग-अलग पार्टियां हैं उनकी लिस्ट का किस तरीके से जारी होगी, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी की बात करें या फिर सपा की बात करें, उसके आधार पर अब Congress अपनी रणनीति बनाती हुई नजर आएगी, क्योंकि पार्टियां ये भी देखती हैं कि अब उस क्षेत्र में किस उम्मीदवार को किस तरीके से जो है दूसरी पार्टी आज जो है कैंडिडेचर जो है बनाती हुई नजर आ रही है। ऐसे में अब अगर बात करें तो दूसरी पार्टियों की लिस्ट की जो है वो आज जो है प्रतीक्षा Congress करती हुई नजर आएगी। लेकिन जानकारी यह है कि भारतीय जनता पार्टी की जो लिस्ट है वो उत्तराखंड चुनाव को लेकर बात की जाए या फिर उत्तर प्रदेश चुनाव को बात की, की जाए तो वो कभी भी जारी होती हुई नजर आ सकती है।
साथ ही साथ स्पर्श ये भी जानकारी दीजिए कि इकतालीस उम्मीदवारों के नामों की घोषणा हुई है, उनमें से कुछ ऐसे नाम भी है जिनको दोबारा से टिकट दिया गया है।
देखिए, अगर इसके अगर हम बात करें तो इस लिस्ट में ऐसा कोई अभी नाम निकलकर सामने नहीं आ रहा है कि जिसको दोबारा जो है, आ, जो है, आ, जो है, आ, जो है टिकट दिया गया, क्योंकि पिछली बार भी हमने देखा था कि ज्यादा कैंडिडेट जो है वो Congress के जीत के नहीं सामने आए थे। तो ऐसे में Congress एक फ्रेश शुरुआत उत्तर प्रदेश में करती हुई नजर आ रही है।
चलिए ठीक है स्पर्श, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। खबर पर नजर बनाए रखिएगा, आगे भी आपसे अपडेट हम लोग लेते रहेंगे। तो फिलहाल बड़ी जानकारी, जिस तरीके से इकतालीस उम्मीदवारों के नामों की यहां पर घोषणा हुई है और वहीं सोलह महिलाओं को टिकट इस बार दिया गया है और सभी फ्रेश चेहरे यहां पर बताए जा रहे हैं। जिस तरीके से हमारे संवाददाता स्पर्श शर्मा जानकारी दे रहे थे, तो बड़ी जानकारी है। और साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि इकतालीस उम्मीदवारों के नामों की घोषणा दूसरी लिस्ट में यहां पर कर दी गई है और उसमें से सोलह महिलाएं बताई जा रही हैं जिनको टिकट दिया गया है। तो Congress उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट यहां पर जारी हो गई है। Congress ने इकतालीस उम्मीदवारों का ऐलान किया है। साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि सोलह महिलाओं को इस बार टिकट दिया गया है। तो सहारनपुर नगर से सुखविंदर कौर को टिकट मिला है।